हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे class ninth exercise number 6.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखिए लिखा हुआ है इन फिगर 6.28, 6.28 फिगर दे रखी है आपको। इसमें x एंड y की वैल्यू फाइंड करनी है, x की वैल्यू फाइंड करनी है एंड y की वैल्यू फाइंड करनी है। उसके बाद आपको ये भी प्रूव करना है कि ए बी पैरेलल है सी डी के। देखिए A B parallel C D के दे नहीं रखा, ये आपको क्या करना है, प्रूव करना है। तो इन दोनों चीज़ों को ध्यान रखना है कि आप पैरेलल लेके क्वेश्चन का आंसर मत निकाल देना, नहीं तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो पहले देखिए गिवन में क्या क्या है। गिवन में तो आपको एंगल्स दे रखे हैं, ठीक है। तो A B and C D are two lines only, A B and C D are two lines, parallel नहीं है। तो अब टू फाइंड, टू फाइंड में क्या है, first X and Y and second to prove भी है इसमें। टू प्रूव क्या प्रूव करना है आपको, अगर आप सेकंड की बात करते हो, सेकंड आपको टू प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है कि A B parallel to C D, ये आपको प्रूव करना है। पहले solution स्टार्ट करें, प्रूव तो क्योंकि एक ही लाइन का है उसके में हो ही जाएगा, लेकिन पहले समझ लेते हैं कैसे। देखो ये x की वैल्यू फाइंड करें, ये, ये 50 है, ये तो एक स्ट्रेट लाइन है ना, ये तो एक स्ट्रेट लाइन है, तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा 180। रीजन क्या बता सकते हो, लीनियर पेयर लिख दीजिए, क्यों, क्योंकि दो एडजेसेंट एंगल से स्ट्रेट लाइन पे, तो लीनियर पेयर लिख देंगे। Here x plus 50 degree is equal to 180 and reason will be linear pair, linear pair. तो ये कितना हो गया, x is equal to 180 minus 50, that means x is equal to 130। अगर किसी ने ऐसे लिख दिया कि x is equal to 130 direct corresponding angles, तो गलत हो जाएगा। क्यों, क्योंकि पैरेलल थोड़ी दे रखा है, तो आप इनको करस्पॉन्डिंग एंगल्स कैसे लिख सकते हो अगर आपको पैरेलल नहीं दे रखा तो। Similarly x is equal to y लिख दिया कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, तो भी गलत हो जाएगा। क्यों, क्योंकि वो भी हम पैरेलल की प्रॉपर्टी जब भी पैरेलल होता है तभी लगाते हैं अल्टरनेट इंटीरियर भी। तो इसमें आप केवल यही लगा सकते हो कि लीनियर पेयर है, ठीक है। तो x की वैल्यू आ गई आपके पास कितनी, 130 डिग्री, एंड उसके बाद now y is equal to 130 direct लिख दीजिए। क्यों, क्योंकि ये दोनों वर्टिकल अपोजिट, वर्टिकल अपोजिट की लगा सकते हो, उसके लिए पैरेलल की जरूरत नहीं है। दो लाइंस क्रॉस कर रही हैं, अपोजिट में है, वर्टिकल अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, 6.1 थ्योरम में प्रूफ किया था। तो क्या लिख देंगे, V O A vertical opposite angles. अब इजी हो जाएगा प्रूफ करना। देखो आपने एक्स एंड वाई दोनों की वैल्यू फाइंड कर ली, अब इन दोनों को पैरेलल प्रूफ करना इजी है। क्यों, देखिए अभी हमने कहा करस्पॉन्डिंग एंगल की बात की, करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होते हैं, अगर ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होते हैं। ये थी करस्पॉन्डिंग एंगल की प्रॉपर्टी। इसका कन्वर्स क्या है जो कि हम इसको इक्वल प्रूफ करने, इसको पैरेलल प्रूफ करने के लिए यूज करने वाले हैं। अब converse of corresponding angles property समझ लीजिए, रिपीट कर रहा हूं, कन्वर्स ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल क्या है। अगर आपको एनी टू लाइंस, पैरेलल नहीं बोल रहा हूं, अगर आपको एनी टू लाइंस दे रखी हैं, एक ट्रांसवर्सल लाइन है और उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं, अगर तो उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं तो ये दोनों लाइंस पैरेलल होंगी।
करस्पॉन्डिंग में पैरेलल दे रखी होती है, एंगल इक्वल होते हैं। कन्वर्स में क्या है, एंगल इक्वल है जो कि आपने फाइंड कर लिया, तो ये दोनों लाइंस पैरेलल हो जाएंगी। तो बस इतना सा डिफरेंस है। तो वो हमें लिखना है here A B and C D are any two lines, any two lines, ठीक है, और इसको एल नाम लिख दें, and L is a transversal line, transversal line, L क्या है, एक ट्रांसवर्सल लाइन है, and their corresponding angles are equal, and their C O double R E S P O N D I N G, and their corresponding angles are equal, angles are equal, equal. Therefore क्या हो जाएगा, A B is parallel to C D. Reason क्या हो गया, converse of, converse of corresponding, corresponding angle property, ठीक है, converse of corresponding angle property से। तो ये आपने साथ में क्या कर लिया, प्रूव भी कर लिया, आपने वैल्यू फाइंड कर ली and corresponding angle, converse of corresponding angle से इनको पैरेलल भी प्रूव करते। क्या आप इनको अल्टरनेट इंटीरियर से भी कर सकते थे? यस, उससे भी कर सकते थे कि इनका अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल है। देखो ये दोनों लाइंस, कोई भी दो लाइंस हैं, एक ट्रांसवर्सल लाइन, इनके दोनों के अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल हैं, तो ये लाइंस पैरेलल होंगे। आप वो भी रीजन लिख सकते थे, ठीक है। Okay, thank you.